सबसे बड़ी खबर जातिगत जंगन्ना को लेकर कॉंग्रेस का हल्ला बोल प्रयाग राज बिहार के बाद अब यूपी में जातिगत जंगन्ना को लेकर सियासक दर्म हो गई है इस मुद्दे को लेकर जिला कॉंग्रेस कमेटी गंगापा अध्यक्ष सुरेश यादव की अधुवाई में कांग्रेजियों ने हल्लाबोल प्रदर्शन किया बुद्धवार को सिवल लाइन स्थित धरना स्थल पर बड़ी संख्या में जुटे कांग्रेजियों ने केंद्र एवं प्रदेश सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी करते हुई राष्ट्रपती संबोधित पत्र अपर जिलादिकारी को सौपा कॉंग्रेज के प्रदेश महासचव मुकुन तिवारी और विवेकान अनपार्थक ने कहा कि सामाजिक न्याय के लिए जातिवार जंगन्ना हुनी जाहिए ये सिर्फ हमारी ही नहीं सच्चे सामाजिक लोगतंत की भी मान्ध है कहा कि 2024 में कॉंग्रेज की सरकार बनते ही जातिय जंगन्ना कराई जाएगी कहा कि इसको लेकर भाजपा को आपत्ती क्यूं है पार्टी के जिला शहर कमेटी के प्रवक्ता हसीव एहमद ने कहा कि भाजपा पिछड़े समाज के हक अधिकार को समाप करने की साजश में है कहा कि पेर मवेशियों तक की गिंती की जाती है वही इंसानों में विबिन प्रकार के वर्ण है जो किसी से भी छिपा नहीं इसकी गिंती कराने में केंद सरकार को क्या आपत्ती हो रही है राश्ट्रपती को भेजे गए पत्र में कांग्रेजियों ने कहा कि कॉंग्रेस नेता रहूल गांधी लगातार देश में जातिय जन्गन्ना की मान कर रहे हैं उनकी इस मान को कॉंग्रेस ने पूरी मजबूती के साथ उठाने की कारेयोजना बनाई है प्रदर्शन की दोरान प्रदर्शन की दिनेश भारतियक बच्रक दुबेक छोटी लाल पटेल समेत आदी लोग मौजूद रहे जो मुद्धा था हमारे यहां इस सामान रूप से पिछरी फोसित वन्चित तक्ते के जो लोग हैं उनकी जाती जनगरना कराने के लिए हम लोग मान किये हैं माननी मुख मंत्री जी माननी फिलान मंत्री जी यह जातीत जनगरना कराने का चतकाल है सलाले और हमारे राष्ट्री अध्याच और हट्गेवार जी के आदेश में हम लोगो ने पदाए अन्ना मताये आजिक पाने राष्वारी समाल के लिए जनगरने झाल जनगरने力 जनगरने पतस्रीजार करता कर्वेवारी समाने वें . झाल झाल